नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। और आज बिहार विधानसभा और बिहार के लिए राजनीतिक रूप से एक बड़ा दिन है। सत्रहवीं विधानसभा का आज से सत्र शुरू होने जा रहा है और आज की कार्रवाई का जो लब्बोलुआब है, जो चीज़ें हैं, वो शपथ ग्रहण से शुरू होगी। जो नए जीत करके आए हैं 243 विधायक, वो आज शपथ ग्रहण करेंगे और प्रोटेम स्पीकर बनाए गए जीतन राम मांझी शपथ ग्रहण करवाएंगे। शपथ ग्रहण की प्रक्रिया शुरू होगी। लेकिन इसके बीच में एक खबर जो आप तक पहुंचानी बहुत ज़रूरी है कि आज नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच में मुलाकात भी है। एक लंबे समय के बाद दोनों मिलेंगे और मुलाकात के बाद क्या कुछ होता है वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन आज मुलाकात होनी तय है। आपको बता दें कि विधानसभा में आज की कार्रवाई शुरू हो गई और ये पाँच दिवसीय तेईस से लेकर के सत्ताईस तक सत्र चलना है, जिसमें कई अहम फैसले होने हैं और आने वाले पाँच सालों के लिए, या कहा जाए तो पाँच सालों के लिए तो सरकार बनी ही है, लेकिन बहुत तेज़ी से कार्रवाई को समाप्त करके और जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो की जाएगी। शपथ ग्रहण के बाद राज्यपाल का अभिभाषण होगा, उसके बाद से जो सदन की कार्रवाई होती है, जो व्यवहारिक रूप में तय है कि आने वाले सरकार को किस तरह से चलाना है, बजट सरकार अपने नियम कानून को करेगी। लेकिन इस बीच में विपक्ष जो है अपनी पूरी तैयारी कर चुका है। सरकार की तैयारियां तो लगातार हो रही हैं और आपने देखा भी होगा कि तैयारियों में किस तरह से सरकार बहुत मजबूती के साथ अपने जवाब तैयार रख रही है, क्योंकि सवालों का फहरिस्त बहुत लंबा होने वाला है इस बार। और तेजस्वी यादव पूरी तैयारी कर चुके हैं। तेजस्वी यादव एक मजबूत विपक्ष के साथ उनके खाने में होंगे और विधानसभा में जब नीतीश कुमार के अगुवाई वाली ये सरकार अपनी बातें रख रही होगी तो उस समय उसे एक एक शब्द पर संयम और चयन दोनों रखना पड़ेगा, क्योंकि विपक्ष को पांच सीटों का और फायदा हुआ है, पांच सीट उसके साथ और जुड़ने जा रहे हैं। A I M I M Owaisi की जो पार्टी है उसके पांच विधायक जीत करके आए हैं और उन्होंने ये कह दिया है कि वो विपक्ष में बैठेंगे और विपक्ष में महागठबंधन के साथ वो अपनी जो भूमिका है वो बनाए रखेंगे। इसके बाद आपको बता दें कि इस बार के विधानसभा का जो 243 सीटों का समीकरण है उसमें से 105 नए सदस्य शामिल हुए हैं जो पहली बार आए हैं सदन में, और इसके अलावे पुराने जो सदस्य हैं जो दोबारा जीत करके आए हैं, यानी कि उनकी कंटिन्यूटी रही है, वैसे अंठानवे सदस्य हैं और शेष जो हैं वो कभी विधानसभा के सदस्य रहे हैं, बीच में उनका ब्रेक हुआ है। और इन सब में जो आज की प्रक्रिया होगी, ग्यारह बजे से विधानसभा शुरू होगा और विधानसभा शुरू होगा उसके बाद तेजस्वी यादव जब एयरपोर्ट पर उतरे तो आपने देखा कि किस तरह से उनका बॉडी लैंग्वेज था और ऐसा नहीं लग रहा था लोकसभा चुनाव में हारने के बाद जो कंधे उनके झुके हुए थे उस तरह का कुछ नहीं लग रहा था। लग रहा था कि वो पूरी तरह से डिटरमाइंड है और उन्हें इस बात का भरोसा है कि ये सरकार चलने वाली नहीं है। जो उनके शब्द थे उन शब्दों को अगर ध्यान से आप देखें और उनके बॉडी लैंग्वेज को देखें तो वो पूरी तरह से मजबूती से अपने आप को तैयार कर चुके हैं और इस तैयारी में वो ये बात सोच करके आए हैं कि इस बार सरकार को वो सत्तू पानी लेकर के बर्बाद करने और आम जनता से किए गए वादे पूरा कराने के लिए मजबूती के साथ खड़े नजर आएंगे। साफ तौर पे कई ऐसे बयान भी आए हैं, अलग-अलग दलों से भी आए हैं। कांग्रेस ने भी कहा है कि हमें किसी की कमियां नहीं निकालनी है, हम कमी के लिए नहीं बैठे हैं, हम बैठे हैं कि जनता से जो वादा किया है एनडीए ने और नीतीश कुमार ने उसे पूरा करें और हर हाल में पूरा करें। और ये जो है महागठबंधन का एजेंडा है और इस एजेंडा पर Tejashwi यादव के साथ साथ कांग्रेस की बात कर लें, वाम दलों की बात कर लें, और अब तो ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम भी उनके साथ मिल गई है। देखना होगा कि किस तरह से ये सब कुछ चलता है। इस बीच में आपको बता दें कि हम लगातार आपको अपडेट करते रहेंगे। आज जो शपथ ग्रहण होगा नए और नए चुने गए सदस्यों का विधानसभा के, तो उसमें सबसे पहला जो शपथ ग्रहण होगा वो ता, तारा किशोर जी का होगा, क्योंकि उप मुख्यमंत्री हैं। दूसरा रेणु देवी का होगा, उसके बाद विजय चौधरी का होगा, उसके बाद विजेंद्र प्रसाद यादव का होगा। जो सिलसिलेवार बना हुआ है उसके लिए आपको बता रहे हैं कि कैसे लोग शपथ ग्रहण करेंगे। शीला कुमारी के बाद अमरेंद्र प्रताप का होगा, उसके बाद रामप्रीत पासवान का होगा, जीवेश मिश्रा का होगा, रामसूरत राय का होगा। ये कुल नौ विधायक जो हैं वो पहले शपथ लेंगे। आपको पता है कि बाकी चौदह में से सब विधान परिषद के सदस्य हैं। अशोक चौधरी की बात कर लें या फिर आप मंगल पांडे की बात कर लें, ये सारे लोग जो हैं विधान परिषद के सदस्य हैं। इसके बाद आपको बता दें कि जो सिलसिला शुरू होगा वो एक नंबर वो है वाल्मीकि नगर से शुरू होगा और वहाँ से होते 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 243 तक आएगा। इस बीच में आपको बता दें कि यह सिलसिला अनवरत जारी रहेगा और हम आपके साथ लगातार जुड़े रहेंगे। लेकिन एक बात तो तय है कि विधानसभा परिसर से लेकर के विधानसभा के अंदर हॉल तक ये प्रक्रिया और गहमा गहमी तेज रहेगी। इन सारे लोगों को ठहरने के लिए कई होटलों में व्यवस्था किया गया है। कहा जा रहा है कि 155 कमरे हैं जो अलग अलग होटलों में रखा गया है, उसके लिए पूरी व्यवस्था की गई। राजधानी के कई होटलों में रहने की व्यवस्था की गई है। इसके साथ साथ सुरक्षा के भी काफ़ी इंतजाम किए गए हैं। इन सब बातों को लेकर के हमारी नज़र पूरी तरह से आज विधानसभा की कार्रवाई पर गड़ी हुई है। हम आपके साथ जुड़े रहेंगे और Bharat Live के लगातार सभी आपके साथ जुड़े रहेंगे। तब तक के लिए हमें दें इजाज़त और देखते रहें Bharat Live. साथ में आपका सहयोग हमें ज़रूरी है और साथ देने के लिए आप हमारे इस खबरों को अधिक से अधिक शेयर कर सकते हैं। आप नए लोगों को Bharat Live का सदस्य बना सकते हैं। उसके लिए आपको करना होगा कि वो सब्सक्राइब वाला बटन है वो दबाना होगा और बगल वाली घंटी को दबा करके आपको नियमित रूप से निःशुल्क आपको सारी खबरें मिलती जाएंगी, सबसे पहले मिलेंगी और बिल्कुल कहीं से कोई वायस नहीं, बिल्कुल सही और सच्ची खबरें आपको Bharat Live में मिलेगी। नमस्कार।